हेलो फ्रेंड्स, मैं सुशी आज की वीडियो में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज की वीडियो में मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी और यम्मी सी फ्रूट कस्टर्ड की रेसिपी, जो बहुत ही टेस्टी और सबकी फेवरेट होती है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो हम इसे बनाना शुरू करते हैं।
यहाँ मैंने लगभग एक लीटर फुल क्रीम दूध ले लिया। आप जितनी मात्रा में ये फ्रूट कस्टर्ड बनाना चाहते हैं उतनी मात्रा में दूध ले लीजिए।
दूध को गैस पर रखने के बाद हम इसमें लगभग 10 से 15 केसर की पत्तियाँ डालेंगे और थोड़ी सी मिल्क क्रीम डालेंगे। आप चाहो तो घर की फ्रेश मिल्क क्रीम भी डाल सकती हो।
आप इसे ज़्यादा टेस्टी और हेवी बनाना चाहते हो तो आप इसमें क्रीम की मात्रा को ज़्यादा भी कर सकते हो। अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो इसमें क्रीम की मात्रा कम ही रखें, क्योंकि ये फिर ज़्यादा फैटी हो जाता है। जब क्रीम इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए और इसमें एक हल्का सा उबाल आने लगे तब आप एक बाउल लीजिए और इसमें लगभग दो से तीन चम्मच कस्टर्ड पाउडर लीजिए। कस्टर्ड की क्वांटिटी आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। इधर देखिए हमारे दूध में भी हल्का सा उबाल आ गया है। ऐसा उबाल आने के बाद ही हमें कस्टर्ड में इसे दो से तीन चम्मच मिलाना है। देखिए यहाँ मैंने लगभग दो से तीन चम्मच दूध मिला लिया है। अब हम इसे फेंटते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे फेंटना आपको बहुत ध्यान से है, इसमें एक भी लम्स बाकी नहीं रहना चाहिए। देखिए इसकी क्वांटिटी आपको ऐसी रखनी है, न ज़्यादा थिक न ज़्यादा लूज। अब आप इस मिक्स किए हुए कस्टर्ड को दूध में डाल दीजिए। अब हम इसमें एक छोटा कप चीनी ऐड करेंगे। चीनी आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी डाल सकते हो। फिर भी मैं यहाँ आपको सजेस्ट करना पसंद करूँगी कि आप चीनी कम ही डालिए, क्योंकि जो फ्रूट्स होते हैं उसमें नेचुरल मिठास होती है।
फ्रेंड्स, मैंने यहाँ वनीला कस्टर्ड का यूज किया था। मैं भी आपको सजेस्ट करना चाहूँगी कि आप भी वनीला का ही लें, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा होता है और इसका टेस्ट भी अलग हटकर होता है। फ्रेंड्स, अगर आपके पास नॉन स्टिक कढ़ाई है तो आप गैस की फ्लेम को हाई रख सकते हैं, वरना आप गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखिए, क्योंकि ये कस्टर्ड और मिल्क का बैटर होता है वो पेंदे में चिपक जाता है और इसके लम्स बन जाती हैं। मिल्क और कस्टर्ड वाले बैटर को आपको तब तक पकाना है जब तक कंसिस्टेंसी काफ़ी थिक ना हो जाए, ये पककर आधा ना रह जाए। देखिए पहले से काफ़ी थिक हो गया है। हमारे फ्रूट कस्टर्ड वाले बैटर को चेक करने के लिए आप चम्मच की पिछली साइड से जब हाथ लगाएंगे तो इसमें देखिए इस तरह का कुछ निशान सा बन जाएगा, यानी ये बैटर फ्रूट कस्टर्ड के लिए बिल्कुल तैयार है। अब इसे आप नीचे उतार लीजिए और ठंडा होने के लिए रूम टेम्परेचर पर रख दीजिए। पहले इस बैटर को हम कढ़ाई से निकाल कर फिर से बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। अब इसे जल्दी ठंडा करने के लिए आप कोई बड़ा बर्तन लीजिए और इसमें पानी भर लीजिए। मैंने यहाँ परात का यूज किया है और इसमें पानी रख के इसे कस्टर्ड वाले बैटर को उस पानी में रख दीजिए ताकि ये जल्दी से ठंडा हो सके।
पानी में रखने के बाद मैं इस बैटर को आपको अच्छे से दिखाती हूँ। देखिए, इसमें एक भी लम्स नहीं है और इसकी कंसिस्टेंसी भी काफ़ी थिक है। तो आपको बिल्कुल ऐसा ही बैटर चाहिए।
ये बैटर जैसे जैसे ठंडा होगा, इसकी कंसिस्टेंसी और भी थिक होगी। अब हम इसमें फ्रूट डालेंगे जो मैंने पहले से ही तैयार करके रख दिए हैं।
फ्रेंड्स, जब भी आप फ्रूट कस्टर्ड तैयार करो तो पहले आप फ्रूट को काट कर फ्रीज़र में रख दीजिए ताकि जब अपना फ्रूट कस्टर्ड तैयार हो उससे पहले फ्रूट काफ़ी ठंडी हो जाए, ताकि जो हमारी टेस्टी सी यम्मी सी ये कस्टर्ड वाली रेसिपी है इसके लिए हमें ज़्यादा वेट नहीं करना पड़े और साथ ही साथ ये ठंडी हो जाए और हम इसे सर्व कर सकें।
यहाँ मैंने फ्रूट्स में कीवी, अनारदाना, सेब, अंगूर का यूज़ किया है। आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग कोई भी मौसमी फल ले सकते हैं और इसमें ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ ड्राई फ्रूट को स्किप किया है, मैं इसमें ड्राई फ्रूट का बिल्कुल यूज़ नहीं करूँगी। सभी फ्रूट्स डालने के बाद हम इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख देंगे।
लगभग एक घंटा तक फ्रिज में स्टोर करने के बाद मैं इसे बाहर निकाल कर आपको दिखाती हूँ। देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी थिक है और ये कितना अच्छा लग रहा है।
तो देखने में इतना अच्छा लग रहा है, ये खाने में तो क्या बात है, लाजवाब है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी ऐसी ही टेस्टी रेसिपी की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे।